Hello friends, trade learners channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं nifty और banknifty के बीच में correlation को लेकर के। दोस्तों nifty 50 और दोस्तों banknifty के बीच में क्या correlation है दोस्तों, कि nifty और banknifty दोनों साथ साथ चलते रहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज के वीडियो में ये बताने वाला हूँ। और दोस्तों इसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल होता है India के stock market में, nifty को मूव कराने में banknifty का बहुत बड़ा रोल होता है। अब दोस्तों ऐसा क्यों, तो वो आज की वीडियो में देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ें दोस्तों उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आपने हमारा trade learners का telegram channel नहीं ज्वाइन किया है तो जाकर के दोस्तों trade learners का telegram channel ज़रूर ज्वाइन करें, लिंक description box में मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारे human resources India platform को भी ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। ये आपकी जो पर्सनल ग्रोथ है उसको बढ़ाने में बहुत हेल्प करेगा। ये इंडिविजुअल पर्सन की जो है ह्यूमन रिसोर्स एबिलिटीज़ को बढ़ाने में बहुत मदद करने के लिए ये प्लेटफॉर्म बनाया गया है। यहाँ पे India में अलग अलग लोगों के द्वारा जो बहुत ख़ास ख़ास काम किए जाते हैं उन सबको शेयर किया जाता है आप सभी लोगों के साथ में, ताकि आप अपने जीवन में एक बेहतर इंसान बन सकें जिसके पास काफ़ी सारी स्किल्स और नॉलेज हो। और यूट्यूब और बहुत सारे social media platform है जहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारा कंटेंट प्रोवाइडेड होता है, वो हम human resources India platform पर प्रोवाइड करते हैं। तो लिंक इन दोनों telegram चैनल्स का description box में है, तो दोस्तों आप इनको जाकर के ज्वाइन करें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो के description box में आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट trading और investment से रिलेटेड बुक्स मिलेंगी। उन सब का लिंक इसलिए प्रोवाइड किया गया है ताकि दोस्तों आप भी trade learners चैनल को बनाने से पहले जो मैंने stock market से को लेकर के जितनी भी नॉलेज थी वो नॉलेज जो मैं शेयर करता हूँ दोस्तों यहाँ पर trade learners चैनल पर, वो सारी नॉलेज आपको भी मिल सके, आपको भी पता चल सके कि किन बुक्स से दोस्तों ये सब आप जान सकते हो stock market के बारे में, चाहे trading हो चाहे investment हो। तो सभी बुक्स का लिंक description box में दिया गया है, आप उनको बाई करके पढ़ें और अपनी नॉलेज को एनरिच करें। ये आपके लॉन्ग टर्म विज़न में काम आएगी। कम से कम दो तीन साल का टाइम लगता है दोस्तों stock market को गहराई से समझने में, लेकिन उसके लिए आपको मेहनत करनी होगी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अभी वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं nifty 50 और banknifty के बीच में correlation के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने गूगल पे सर्च किया कि भाई nifty वेटेज स्टॉक लिस्ट 2022, ठीक है। अभी दोस्तों आज तारीख है 28 मार्च 2022 और दोस्तों जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो ये आज के हिसाब से बता रहा हूँ कि nifty के क्या वेटेज स्टॉक लिस्ट है, ठीक है 2022 में। तो दोस्तों यहाँ पे आप एनएसई India की वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आपको ये पीडीएफ खुल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि nifty 50 में फाइनेंशियल सर्विसेज का जो वेटेज है वो 36 परसेंट है और ये क्लियरली शो करता है दोस्तों कि India के stock market में nifty 50 का मूवमेंट कराने में सबसे बड़ा योगदान banknifty का है, क्योंकि फाइनेंशियल सर्विसेज में दोस्तों banknifty का बहुत बड़ा वेटेज है। इसके अलावा दोस्तों IT sector का 17 परसेंट वेटेज है। तो दोस्तों आपने देखा होगा, कई बार नोटिस किया होगा कि कई बारी nifty फिफ्टी को मूव कराने के लिए या फिर उसकी बैलेंसिंग करने के लिए दोस्तों IT sector और बैंकिंग सेक्टर के stocks के साथ में छेड़खानी की जाती है। और ये तो दोस्तों जब आप रेगुलर वॉच करोगे stock market को तो आपको समझ में आने लगेगा कि कई बार ऐसे दिन आते हैं जब nifty को जो है साइडवेज रखने के लिए nifty बैंक और दोस्तों IT sector के स्टॉक जो है एक दूसरे के अगेंस्ट चलते हैं, ठीक है। तो क्योंकि दोस्तों जिस दिन दोनों सेक्टर साथ में बढ़ेंगे उस दिन तो nifty का इंडेक्स बहुत तेज़ी से ऊपर जाता जाएगा। इसके अलावा दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि ऑयल एंड गैस का भी 12 परसेंट वेटेज है और जब ऑयल एंड गैस के सेक्टर की बात आ रही है तो उसमें सबसे बड़ा वेटेज सिर्फ रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का दोस्तों वो 11 परसेंट वेटेज है, जो कि nifty 50 को 11 परसेंट ताकत देता है, ठीक है। तो इसलिए जो है दोस्तों इन सभी इंपॉर्टेंट कंपनियों का बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है वेटेज, जैसे कि Infosys, H D F C bank, I C I C I bank, H D F C limited, ठीक है, और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, टी सी एस, इन सब के आप देख सकते हो दोस्तों ये वेटेज बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं हमेशा इन stocks को अपने रडार पे अपनी लिस्ट में हमेशा रखता हूँ ताकि इनके ऊपर नज़र रहे मेरे को मार्केट से पहले कि ये एक्चुअली stocks किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं और किस दिशा में जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अभी हम वीडियो में देखते हैं कि nifty बैंक का चार्ट और nifty 50 का चार्ट। अब ये nifty 50 का चार्ट है और वीकली कैंडल चार्ट है। आप यहाँ देख सकते हो कि किस तरह से nifty 50 ने परफॉर्म किया है इतने सालों में, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो और अगर हम इसको कंपेयर कर रहे हैं, कंपेयर करें दोस्तों हम banknifty से, banknifty से दोस्तों अगर हम इसको कंपेयर करते हैं या हम इसकी जगह पे लिख देते हैं nifty बैंक, ठीक है। अगर हम इसको nifty बैंक से जो है दोस्तों कंपेयर करें तो आपको पता चलेगा कि nifty बैंक ने कैसे परफॉर्म किया था इतने सालों में। ये ब्राउन कलर की पर्पल कलर की जो लाइन है दोस्तों वो देख सकते हो nifty बैंक की है और nifty फिफ्टी का नीचे का चार्ट है, ठीक है। तो आपको ये दिखाई देगा कि किस तरीके से दोनों साथ साथ कैसे परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो कभी कभी ऐसा जोन आता है जब nifty बैंक बहुत फास्ट हो जाता है और बहुत तेज़ी से मूव करता है और nifty फिफ्टी उतना तेज़ मूव नहीं करता है, और कभी कभी ऐसा होता है कि nifty फिफ्टी में बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं आ रहा होता है, लेकिन nifty बैंक में जो है बहुत तेज़ी से गिरावट या बहुत तेज़ी देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये दोनों करीब करीब पैरेलली चलते हैं, लेकिन दोस्तों आप देखोगे कि nifty फिफ्टी का मूवमेंट इस बारी की रैली में दोस्तों बहुत तेज़ रहा है, जबकि nifty बैंक जो है बहुत स्लो मंद गति से जो है चलता रहा है, ठीक है। तो ये तो मैं दोस्तों आपको वीकली कैंडल चार्ट पर बता रहा हूँ ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हो जब जब nifty फिफ्टी में करेक्शन आई है तब तक banknifty में भी करेक्शन आई हो, हुई होती है, ठीक है। तो ये बिल्कुल पैरेलल ही चलता है, लेकिन एक चीज़ जो खास देखने को मिलती है कि दोस्तों nifty बैंक ने जो है दोस्तों अभी तक लगातार जो है अपने आप को एक टेरिटरी में nifty बैंक ने बना के रखा हुआ है, जबकि दोस्तों nifty फिफ्टी ने ये टेरिटरी ब्रेक कर दी है, ठीक है। ये टेरिटरी ब्रेक करके ये इसके बाद भी एक्सेप्शनल तेज़ी आई है इसमें। तो ये तेज़ी इसलिए आई है दोस्तों क्योंकि इस बारी की जो रैली दी है वो IT sector ने गजब की रैली दी है और यहाँ पे बहुत आउट परफॉर्मर रहा है। तो दोस्तों आउट परफॉर्मर रहने की वजह से जो है यहाँ पे IT sector में बहुत मल्टी बैगर स्टॉक हो गया है, ठीक है। तो ये इन्फोसिस हुआ, टीसीएस हुआ, इनके अंदर तेज़ी भी ज़बरदस्त आई है, ठीक है। तो दोस्तों आप इस तरीके से कंपैरिजन कर सकते हो कि nifty फिफ्टी और nifty बैंक का क्या correlation है, और आप ये चार्ट भी देख सकते हो, ये यहाँ पे भी देख सकते हो nifty फिफ्टी की के बारे में कि इसके कौन कौन से इंपॉर्टेंट वेटेज stocks है या वेटेज सेक्टर है। तो जब जब भी रेल फाइनेंशियल सेक्टर में तेज़ी आएगी दोस्तों तो India के stock market में nifty फिफ्टी में भी तेज़ी आएगी ही सही। तो ये सब कुछ एनालिसिस होते हैं दोस्तों ये समझने के लिए कि आखिर nifty वर्क कैसे कर रहा है। दोस्तों हमारे चैनल पर बहुत सारी ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस जो है बनाई गई है जो आपको stock market को बहुत गहराई से समझाने में जो है मदद करती है। और यहाँ पे दोस्तों कुछ प्लेलिस्ट है जो आपको ज़रूर जाके देखना चाहिए। वो nifty ऑप्शन स्ट्रेटजी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी काम की होगी। ये अगर आप option trader हो तो दोस्तों, और इसके अलावा दोस्तों bank Nifty strategies, price action strategies, technical analysis, और यहाँ पे दोस्तों banknifty के ऊपर जो है प्राइस एक्शन स्ट्रेटजीज कैसे वर्क करती है, फाइनेंशियल फ्रीडम के वीडियोस, ये सब आपको जाके देखना चाहिए एक बारी को। फाइनेंशियल फ्रीडम की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो आपको बताएगी कि एक्चुअली stock market वर्क कैसे करता है और उसमें जो है उसके थ्रू आप किस तरह से फाइनेंशियली फ्री भी हो सकते हो, ठीक है। तो ये ये सब चीज़ें आपको देखना चाहिए दोस्तों।
India के stock market में मनी फ्लो क्या होता है, वो कैसे वर्क करता है, ये सब चीज़ों के बारे में मैं आमतौर पे आपको अक्सर बताता रहता हूँ। तो दोस्तों इन सब वीडियोस को जाकर के ज़रूर चेक करिए आप हमारे चैनल के ऊपर, और यहाँ पे काफ़ी सारा जो है कंटेंट अब तक बनाया गया है दोस्तों, जो कि आपको बताएगा stock market के बारे में कई सारी चीज़ें। और दोस्तों जितनी भी इम्पोर्टेंट बुक्स हैं उन सब का लिंक description box में दिया गया है। मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आप बेहतर trader और इन्वेस्टर बनना चाहते हो तो उन सभी बुक्स को जा कर के पढ़ें, क्योंकि वहाँ से आपको जो नॉलेज मिलेगी दोस्तों, तो वो नॉलेज इतनी गहरी होगी कि आपको इन वीडियोस को समझने में बहुत आसानी भी होगी और आपका नज़रिया stock market को लेकर के बिल्कुल बदल जाएगा। तो दोस्तों अभी तो वीडियो में यही सब चीज़ें इम्पोर्टेंट थी दोस्तों, और मैंने यही बताया कि nifty 50 और banknifty किस तरह से साथ साथ पैरेलली परफॉर्म करते हैं। इसके साथ में मैंने ये भी कहा कि IT sector का वेटेज भी बहुत होता है, तो IT sector के ऊपर आप हमेशा नज़र रखा करें stock market में। और दोस्तों IT sector किस तरह से परफॉर्म कर रहा है किसी भी इंडिविजुअल डे पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपने काफ़ी कुछ इस वीडियो से अब तक में सीखा होगा और ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी आपकी आने वाले दिनों में trading और investing करने के लिए। तो दोस्तों वीडियो को अभी एंड करते हैं। वीडियो को अगर आपने एंड तक देखा तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करें। और वीडियो को अब एंड करते हैं दोस्तों, वीडियो के साथ एंड तक बने रहने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।